दोस्तों, इस वीडियो में हम चार स्टॉक साथ में डिस्कस करेंगे। ट्राइडेंट लिमिटेड को डिस्कस करने वाले हैं, साथ में हम विप्रो लिमिटेड को डिस्कस करेंगे और हम irfc को डिस्कस करेंगे। एक और कंपनी को डिस्कस करेंगे जो बहुत ही ज़बरदस्त बोनस देने जा रही है और इससे पहले ऑलरेडी मल्टी बैगर रिटर्न दे चुकी है। ट्राइडेंट लिमिटेड की बात करें तो टेक्सटाइल सेक्टर की एक बहुत ही मजबूत कंपनी है और कंपनी का सिर्फ टेक्सटाइल का बिजनेस नहीं है, बल्कि आप देखें तो इसका डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो कंपनी बाथ लिनन और बेड लिनन का बिजनेस भी करती है। इसके अलावा केमिकल डिवीजन भी है और पेपर का सेगमेंट भी है और काफ़ी अच्छा बिजनेस है। और आप देख सकते हो कि लगातार अच्छा डिविडेंड भी कंपनी देती है। तो क्या दाव लगाना चाहिए, क्योंकि स्टॉक काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है ऊपर के लेवल से। 70 का स्टॉक इस समय 30 के आसपास मिल रहा है। irfc की बात करें तो गवर्नमेंट की एक बहुत ही मजबूत कंपनी है जो रेलवे को फाइनेंस प्रोवाइड करती है। जीरो एनपीए इसका, क्योंकि जो भी ये फाइनेंस प्रोवाइड करती है उसकी सारी गारंटी सरकार लेती है। इसके अलावा इनके एम्प्लॉयज़ की संख्या मात्र 37 है और कारोबार काफ़ी अच्छा है, लगातार प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, दाव लगाना चाहिए। और यहाँ पे अगर हम विप्रो की बात करें तो पिछले एक साल से स्टॉक में बहुत ज़्यादा करेक्शन आ चुका है, लेकिन विप्रो लगातार बहुत सारे बिजनेस टाइप कर रहे हैं और इसके अलावा अपने मैनेजमेंट में बदलाव भी कर चुके हैं। तो ये जो रणनीति क्या काम करेगी, आने वाले समय विप्रो की क्या संभावना बनेगी, यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिनको डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या विप्रो में हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले ट्राइडेंट लिमिटेड की बात करें, स्टॉक फिलहाल 29.90 के आसपास है, 0.84% की फिलहाल तेजी देखने को मिल रही है। यहाँ पे देख सकते हो कि स्टॉक ने पिछले पाँच साल के हिसाब से 333% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और थ्री ईयर के हिसाब से 557% का बम्पर रिटर्न दिया है। कोविड काल में स्टॉक थ्री रुपीज़ के आसपास था, तो ये देख सकते हो कि बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दे चुका है। वैसे सेवेंटी तक जाके आया, लेकिन पिछले एक साल से forty five percent already stock गिर चुका है। थ्री मंथ के हिसाब से भी इसने सेवनटीन परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है और वन मंथ के हिसाब से फाइव परसेंट की गिरावट है। यानी पिछले एक साल से स्टॉक करेक्शन के मोड में और आने वाले समय डेफिनेटली आप एक अच्छी तेजी की संभावना हम व्यक्त कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हो कि रेटिंग एजेंसी ने इसकी रेटिंग को बहाल किया है और जो इन्होंने एन सी डी एस जारी किए थे उसके ऊपर जो रेटिंग है वो काफ़ी अच्छी इनको रेटिंग मिली है। तो यहाँ पे देख सकते हो, तो यहाँ पे देख सकते हो कंपनी को जो रेटिंग मिली है इसकी long term rating I N D double A stable की रेटिंग है। सात मार्च 2022 को I N D double A positive की रेटिंग थी। नौ मार्च 2021 की बात करें तो I N D double A stable की रेटिंग थी और 14 अक्टूबर 2020 की बात करें तो I N D double A minus positive की रेटिंग थी। तो ये तो देख सकते हो कि 2020 के मुकाबले इनकी रेटिंग में सुधार हुआ है। अब यहाँ पे जो इन्होंने एन सी डी जारी किया है करीब one thousand two hundred fifty crore rupees का, उसकी जो अगर आप देखें तो रेटिंग डब्ल्यू डी रेटिंग है और सात मार्च 2022 को देखें तो ये I N D double A positive की रेटिंग थी और नौ मार्च 2021 को I N D double A stable की रेटिंग थी और चौदह अक्टूबर 2020 को I N D double A minus positive की रेटिंग थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि रेटिंग एजेंसी अच्छी रेटिंग इनको लगातार दे रही है। इसके अलावा अगर आप देखें तो यहाँ पे कंपनी का जो लाइबिलिटी जो कम हुई है, मार्च 2022 में जहाँ पे six thousand four hundred eighty nine के के आसपास था, जो सितंबर में सिक्स थाउजेंड सेवनटीन करोड़ के आसपास हुआ है। इसके अलावा कंपनी के नेट कैश फ्लो जो निगेटिव था दो मार्च 2021 में टू हंड्रेड ट्वेंटी करोड़ वो मार्च 2022 में बढ़ के वन हंड्रेड सेवेंटी टू को भी पॉजिटिव हो चुका है। यानी कुल मिला के सेहत सुधर चुकी है ट्राइडेंट की। और इस बार तो इन्होंने बिजनेस को भी अलग से डिवाइड कर लिया है, सभी सेक्टर के लिए अलग अलग से एमडी अपॉइंट कर लिए और राजेंद्र गुप्ता ने इस समय इस्तीफा दिया है। उसके बाद में जो मैनेजमेंट है अब दूसरे नए एमडी के हवाले कर दिया गया है और इसमें लग रहा है कि आने वाले समय में एक तेजी का दौर शुरू हो सकता है। स्टॉक काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हुआ, इसके पीछे वजह है कि टेक्सटाइल सेक्टर को बहुत ज़्यादा दबाव झेलना पड़ा है इंटरनेशनल मार्केट से। इसका जो बड़ा बाजार है वो है यूएस और यूरोपियन बाजार, और वहाँ पे इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम भी थी और यूरोपियन मार्केट में रशिया यूक्रेन का युद्ध का भी इफेक्ट देखने को मिला, इस वजह से गिरावट हुई है। लेकिन जल्दी यहाँ पे एक अच्छी तेजी की शुरुआत होगी कि जो सरकार की तरफ से बहुत सारे कंट्रीज़ के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुआ, जिसका फ़ायदा ट्राइडेंट को देखने को मिल सकता है। और वैसे भी अगर देखें तो ट्राइडेंट लिमिटेड जो आप देख सकते हो कि यूएस और यूरोप के बाजार में जो इनका बिजनेस है वहाँ पे प्रॉब्लम थी, वो अब धीरे धीरे उसका अब निवारण होने वाला है और आने वाले समय इसका बिजनेस डेफिनेटली बढ़ेगा। ये एक बड़ा मल्टीबैगर साबित हो सकता है। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके यही ट्राइडेंट में निवेश का मौका है। चलते हैं विप्रो की तरफ। 376 पर स्टॉक है जहाँ पे पॉइंट सेवन फोर परसेंट की गिरावट हुई है। तो इस समय विप्रो में थोड़ा सा गिरावट दिखाई दे रहा है, लेकिन आपको ये भी ध्यान होना चाहिए कि बाजार में भी लगभग साढ़े पाँच हज़ार पॉइंट की भारी गिरावट हो चुकी है। ऐसे में हर स्टॉक नीचे आता है, स्पेशली आईटी सेक्टर काफ़ी दबाव में है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है विप्रो से। विप्रो ने अनाउंस किया है, उन्होंने एक लॉन्च की है नई, आप देख रहे हो टेक्नोलॉजी द इंडस्ट्रियल मेटावेयर्स। ये एक तरह से गेम चेंजर साबित होने हैं इनके बिजनेस के लिए। आप देख सकते हो ग्लोबल स्टडी है जो 550 C X O S across U S, U K और जर्मनी। तो ये एक तरह से ये जो आने वाले समय में इनके बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा एक बढ़ोतरी देखने को मिल, जो ये लॉन्च किया इन्होंने इंडस्ट्रियल मेटावेयर्स, इसका फ़ायदा देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो मेटावर्स टेक्नोलॉजी है ये इनके बिजनेस में बहुत तेज़ी लाने की संभावना बनेगी और आप ये जो नई टेक्नोलॉजी जिस तरह से आजमाई जा रही है उसका फ़ायदा इनके क्लाइंट बेस में भी बढ़ेगा, जहाँ पे क्लाइंट बढ़ते हुए दिखाई देंगे। लगातार विप्रो नई टेक्नोलॉजी को आजमा रहा है और एक तरह से ये काफ़ी बड़ा एक अचीवमेंट है विप्रो के लिए। यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। विप्रो ने यहाँ पे एक नया ग्लोबल बिजनेस लाइन यानी जीबीएल मॉडल भी लॉन्च कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए लाइन मॉडल के माध्यम से क्लाउड इंटरप्राइजेस टेक्नोलॉजी और बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन और इंजीनियरिंग का जो इनका कंसल्टिंग का बिजनेस है उसमें एक नई ऊर्जा की शुरुआत होने वाली है और बिजनेस तेजी से बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो लगातार बहुत सारी नई टेक्नोलॉजी आजमा रहा है विप्रो। तो यहाँ पे देख सकते हो कि एक्सिस सिक्योरिटीज की तरफ से ओमकार का कहना है कि ये जो न्यू मॉडल टेक्नोलॉजी जो लॉन्च की गई है विप्रो की तरफ से, इसकी वजह से इनके बिजनेस में काफ़ी अच्छी यहाँ पे ग्रोथ की संभावना बनेगी। जो रिवेन्यू है, डाइवर्सिफिकेशन डाटा और न्यू एज जो टेक्नोलॉजी है उसको अच्छे से यहाँ पे आजमाया जा सकता है और ये इनके बिजनेस में भी ग्रोथ की संभावना बनाएगी। तो कुल मिला के जिस तरह से विप्रो एक के बाद एक जो फैसले कर रहे हैं ये इनके बिजनेस को तेज़ी से आगे बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कुल मिला के विप्रो जिस तरह से नई नई टेक्नोलॉजी को ईजाद कर रहे हैं, उसको तेज़ी से बढ़ाने के लिए नए बिजनेस एक्वायर भी कर रहे हैं और बहुत सारे नए एरिया में देखें तो वहाँ पे नए हेडक्वार्टर भी इस्टेब्लिश कर रहे हैं। ये सारी बातें जो विप्रो को तेज़ी से आगे लेके जा सकती है और इस गिरावट का फ़ायदा उठा के आपको विप्रो में इन्वेस्टमेंट जरूर करना चाहिए और आने वाले समय ये डेफिनेटली आपको एक बड़ा बोनस भी दे सकते हैं, क्योंकि कंपनी लगातार बोनस अच्छा देती है, इसका बेस्ट ट्रैक रिकॉर्ड है। इसके अलावा अच्छा खासा हमें डिविडेंड भी मिलता है, तो दाव लगाया जा सकता है। अब हम चलेंगे IRFC की तरफ। Twenty seven point one five पर स्टॉक है, जहाँ पे पॉइंट वन एट परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है। बहुत ही मजबूत कंपनी है, क्योंकि यहाँ पे इस कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है वो काफ़ी यूनिक है। एक तो इनका कोई एनपीए नहीं है और इसके अलावा होटल अशोका से पूरा बिजनेस रन होता है। सिर्फ थर्टी सेवन एम्प्लॉयज़ कंपनी को चला रहे हैं। ऐसे में आप देख सकते हो कि इसका बिजनेस काफ़ी अच्छा लग सकता है। और अब जो सबसे बड़ी बात है कि लगातार रेलवे में काफ़ी ज़्यादा खर्च हो रहा है, ऐसे में इनका कामकाज बढ़ने वाला है। वंदे भारत ट्रेन आप देख सकते हो इंडिया की लाइफलाइन बनने जा रही है। जितनी भी अब बड़ी जो गाड़ियाँ चाहे शताब्दी और राजधानी, वो सारी वंदे भारत में कन्वर्ट की जाएगी। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे निवेश होने वाला है। ऐसे में आप देखें तो IRFC का काम बढ़ने वाला है। इसके अलावा देखें तो RVNL को भी ये आप फंड प्रोवाइड करते हैं और RVNL को लगातार बहुत सारे इस समय ऑर्डर भी मिल रहे हैं मेट्रोज़ के। तो ऐसे में बिल्कुल यही मौका है IRFC में निवेश करने का और ये काफ़ी मजबूत कंपनी है। यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। कर्नाटका में इंडिया का जो देखो सबसे बड़ा एक रेलवे स्टेशन बनाया गया है, ये वर्ल्ड का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन कहा जा सकता है, जो हर तरह की सुविधाओं से लैस है और काफ़ी शानदार ये स्टेशन बनाया गया है। ये आप देख सकते हो 1507 मीटर लंबा ये प्लेटफॉर्म है और आप देख सकते हो इसमें जो बनाने में करीब 20 करोड़ रुपीज़ का खर्चा है। तो ये देख सकते हो कि ये, ये स्टेशन काफ़ी शानदार है और जिस तरह से हर स्टेशन को डेवलप किया जा रहा है, आने वाले समय में IRFC का काम डेफिनेटली तेज़ी से बढ़ेगा और इसमें बिल्कुल ये मौका है, क्योंकि आप देख सकते हो फंडामेंटली कंपनी मजबूत है। आप देख सकते हो इसका मार्केट कैप thirty five thousand four hundred sixty eight crore rupees के आसपास है। करंट प्राइस मात्र twenty seven point one zero, लो इसका नाइनटीन का और हाई थर्टी सेवन का है और स्टॉक का P five point four five है, बुक वैल्यू thirty three point three zero. तो ये तो आप देख ही सकते हो अपनी बुक वैल्यू से भी अभी छः रुपये नीचे आपको मिल रहा है। Five point one seven percent का अच्छा खासा कंपनी डिविडेंड दे चुकी है। R O C five point one one percent है और आर ओ इसका fifteen point eight percent, face value ten है। तो फंडामेंटली कंपनी बहुत अच्छी है, बिल्कुल यहाँ पे निवेश कर सकते हैं और ये आने वाले समय डेफिनेटली आपको एक ज़बरदस्त रिटर्न देने की ताकत रखता है। और ये एक तरह से देखें तो ये आपके निवेश को कई गुना बढ़ाने की ताकत भी रखता है। और इसमें सबसे जो बड़ी बात है कि एक तरफा तेजी का माहौल बन सकता है, क्योंकि आने वाले समय रेलवे में बहुत सारा खर्च होने वाला है। ये टारगेट 500 के साथ आप इसको इन्वेस्टमेंट करके रख सकते हैं पाँच साल के लिए। अब हम चलेंगे उस स्टॉक की तरफ जो आपको बहुत ही ज़बरदस्त बोनस दे जा रही है। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं ग्लोबल कैपिटल मार्केट्स की। Thirty three point five nine पर स्टॉक है, फाइव परसेंट का लोअर सर्किट लगा, लगातार अपर सर्किट के बस बात अब देखें तो लोअर सर्किट भी लग रहे हैं, लेकिन ये स्टॉक ऑलरेडी मल्टीबैगर साबित हो चुका है। कोविड काल में मात्र 51 पैसे का स्टॉक था, यानी एक रुपये से भी कम कीमत थी इसकी, जो 45 तक चला गया। ज़बरदस्त रिटर्न दे चुका है लोगों को।
और यहाँ पे देख सकते हो सिर्फ पिछले एक साल में फाइव रुपीज़ का स्टॉक फोर्टी फाइव तक गया है, यानी एक साल में भी लगभग अभी इसके करंट लेवल के हिसाब से भी five hundred thirty two percent का बम्पर रिटर्न देखने को मिल रहा है। एक तरह से एक जबरदस्त मल्टीबैगर साबित हुआ है। और अब कंपनी देने जा रही है बोनस, एक शेयर के ऊपर एक शेयर बोनस देगी और इसकी रिकॉर्ड डेट है बीस तीन दो हज़ार तेईस। उसके पहले अगर आपके demate account में शेयर आ गए तो बिल्कुल आपको बोनस मिलेगा, तो दाव लगाया जा सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.